बारत में कुरोना वारस एक बार फिर बढ़ने लगा है जुसे देखते हुए कई राज़ों में कुरोना से जुड़े नियमों को फिर से लागू कर दिया क्या कुरोना की चौती लहर ने पहले ही एशिया और यूरोप के कई देशों में तबाही मचा रखी है देश में पिछले कुछ दिनों से 2000 से जादा नए मामले सामने आ रहे हैं इस बीज देश में बच्चों के लिए तीन नई COVID वैक्सिन को मंजूरी दी गई है बारत के ओशदी महानियन तरक ने विभिन आयू वर्ग के बच्चों के लिए तीन COVID टीकों को मंजूरी दी है इसमें 6-12 वर्ष की आयू के बच्चों के लिए भारत बायो टेक की को वैक्सिन पांसे बारा वर्ष आयू वर्ग के बच्चों के लिए बायो लॉजिकल एकी कार्बो वैक्स और बारा से उपर के आयू वर्ग के लिए साइकोपटी की वैक्सिंग को एमर्जन्सिय इस्तमाल के लिए मंजूरी दी गई इदर देश में बरते नए मामलों के बीच करनाटर के स्वास्तमंत्री के सुधाकर ने विशेशक्यों ने भविश्वारी का हवाला देते हुए कहा कि कोरोना की चौथी लहर जून के बाद चुरम पर हो सकती है और अक्टूबर तक इसका प्रभाव हो सकता है उन्होंने टीक से एक महीने पहले शुरू हो गई है उनके अनुसार जून और माई के बाद इसके चरम पर होने की संभावना है जो सितंबर और अक्टूबर तक रहेगी कोरोन और वैक्सिनेशन से चुड़ी जानकारी से अबडेट रहने के लिवारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजे